नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं sohan Sharma kitchen king. मैं हूं sohan Sharma और आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा tea time snacks nimki. आप चाय के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगी, एकदम खस्ता है और एकदम क्रिस्पी है। चाय के साथ खाइए या कहीं सफ़र में जा रहे हैं या कहीं घूमने जा रहे हैं तो आप इसे बनाकर ले जा सकते हैं। इसकी खास बात यह है कि ये महीने भर तक ख़राब नहीं होती और बहुत ही टेस्टी लगती है, चाहे मॉर्निंग चाय के साथ खाइए चाहे इवनिंग चाय के साथ खाइए। तो वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक प्लीज़ पूरा ज़रूर देखिए और चैनल को पहली बार देख रहे हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। ये सबसे पहले मैंने एक परात ली है, उसके अंदर मैं एक कप मैदा ले रहा हूँ। आप अगर मैदा नहीं खाते तो आधा आटा आधा मैदा भी ले सकते हैं, आप आटे से भी बना सकते हैं। आधा छोटी चम्मच नमक डाला है मैंने, आप स्वाद अनुसार डालिए। अब इसके अंदर मैं आधा छोटी चम्मच अजवाइन डाल रहा हूँ और उसके बाद मैं आधा छोटी चम्मच इसके अंदर कलौंजी डाल रहा हूँ। ये मसाला डलेगा इसके अंदर। अब मैं मोइन के लिए इसको थोड़ा मिक्स कर लेता हूँ और इसके अंदर मोइन डालता हूँ। मोइन में मैं तेल डाल रहा हूँ। ये मैं इसके अंदर चार बड़ी चम्मच तेल डाल रहा हूँ, लेकिन ये नाप है इसका, लेकिन उसके बाद भी आपको अगर समझ में नहीं आता है तो मोइन का माप मैं बता देता हूँ आपको। इसे अच्छे से मिक्स कीजिए, इस तरीके से अच्छी तरीके से मिक्स करके आपको हाथ से देख लेना है। जब ये बुरबुरा हो जाए और इसकी मुट्ठी बनने लग जाए तो समझ लीजिए कंप्लीट मोइन है, क्योंकि मैदा कप के अंदर कम या ज़्यादा भी हो सकता है। ये देखिए, आप माप बना सकते हैं, कप कटोरी किसी भी चीज़ से लीजिए। इस तरीके से अगर मुट्ठी बन जाए तो ये परफेक्ट मोइन है, इससे बहुत ही सॉफ्ट बनेगी। अब आप, मैंने आधा कप पानी लिया, देखते हैं हम कितना पानी यूज होता है इसके अंदर, और इसे धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसे टाइट डू तैयार कर लेना है। इसका एकदम टाइट लगाकर तैयार कर लेना है। पूड़ी से भी ज़्यादा टाइट होता है ये, पूड़ी का आटा होता है उससे थोड़ा टाइट होता है ये। तो हम पानी का नाप लेते हैं, जिस माप से आप मैदा लेते हो, कटोरी, बोल या कप से, उससे ही आपको पानी और मैदा लेना है। देखिए मैंने आधा कप लिया था, चौथाई कप पानी यूज हुआ है, वन फोर्थ कप पानी यूज हुआ है। अब इसे पाँच मिनट हम रख देते हैं, तब तक हम तेल चढ़ा देते हैं। मैं गैस चला रहा हूँ फुल आंच पे और इसके ऊपर मैंने एक कढ़ाई चढ़ाई है। कढ़ाई के अंदर मैंने फ्राई के लिए रिफाइंड ऑयल यूज किया है, आप चाहे जो यूज़ कर सकते हैं। पाँच मिनट आटा रखने के बाद हम इसे थोड़ा सा मसल लेते हैं ताकि ये एकदम स्मूथ हो जाए। इस तरीके से आटे को मसल लेना है और आपको ये nimki बना लेनी है। बहुत ही टेस्टी nimki बनती है दोस्तों। इस तरीके से एक बार मैं आधा बेल लेता हूँ, आप चाहे तो एक एक गोल बेल सकते हैं, नहीं तो मेरी तरह इस तरीके से आपको ज़्यादा इजी रहेगा। इस तरीके से बेलिए, पूरी तरीके प्लेटफॉर्म पे बेल लीजिए या आप चकले पे भी बेल सकते हैं थोड़ा थोड़ा करके। इस तरीके से बहुत ही अच्छे से एकदम पतली लेयर में इसको घुमाते हुए आपको बेलना है। देखिए टेस्टी लगती है। सफ़र में जा रहे हैं तो आप बना कर ले जा सकते हैं, टिफ़िन वगैरह में भी ले जा सकते हैं और चाय के साथ बहुत अच्छी लगती है। मीठी भूख हो तो भी बहुत अच्छी लगती है। ये मैंने एक छोटी कटोरी ली है, इससे मैं इस तरीके से पूरी तरीके से बेल के अच्छे से और इस तरीके से काट लेता हूँ। आप चाहे तो इतनी बड़ी बड़ी बेल भी सकते हैं इसे गोल, लेकिन उसमें टाइम लगेगा। ये इजी तरीका है। इस तरीके से आपको काट लेना है और इस तरीके से आपको इसे जो एक्स्ट्रा है उसे हटा देना है और फिर से उस डू के अंदर मिला देना है। अब आपको एक धारदार चक्कू लेना है, उससे बीच के अंदर इस तरीके से आपको इसे कट करना है। बीच से पूरा कट नहीं करना है, देखिए बीच से कट करना है, चारों तरफ रहना चाहिए ये। और इस तरीके से धारदार चक्कू से इसे कट करना है। देखिए चारों तरफ से है ये, और इस तरीके से एक जालीदार nimki बनेगी ये और बहुत ही टेस्टी लगेगी। इस तरीके से सारी nimki बेल के आपको कट कर लेनी है। देखिए मैंने सारी nimki बेल ली है। इस तरीके से आपको खुले में रखना है, एक दूसरे के ऊपर नहीं रखना है इसे। देखिए इस तरीके से जाली बनानी है आपको। तो इस तरीके से सारी nimki nimki बनकर तैयार है। तेल अच्छा गर्म है, पहले मैं थोड़ा सा डाल के देख लेता हूँ। तेल अच्छा गर्म है, ओवर गर्म तेल नहीं होना चाहिए। और गैस को आपको धीमी मीडियम आंच, सॉरी हाई मीडियम आंच पे रखना है इसे। इसको ज़्यादा सेकने में टाइम नहीं लगेगा क्योंकि ये पतली है और फटाफट भी सिक जाएगी। तो इस तरीके से आपको दो तीन बार में फ्राई कर लेना है इसे। मैं दो बार में कर लूँगा क्योंकि मैंने तेल कढ़ाई में ज़्यादा चढ़ा रखा है, इसलिए आप कम तेल चढ़ा के भी इसे फ्राई कर सकते हैं और ज़्यादा नहीं डालनी है ताकि आराम से ये खुली खुली रहे तेल के अंदर। उस तरीके से आपको इसे फ्राई करना है। इस तरीके से बीच बीच में चलाते रहना है। देखिए मैंने चलाते हुए इन्हें अच्छे से सुनहरा ब्राउन कलर का कर लिया। देखिए कितना शानदार कलर आया है और बहुत ही बढ़िया तरीके से बनी है। अब मैं इसे एक बर्तन के अंदर निकाल लेता हूँ। आपको इसी तरीके से सारी मटरी फ्राई कर लेनी है और बहुत ही अच्छा तरीका है। मीडियम हाई आंच पे इसे फ्राई करनी है और बहुत ही टेस्टी बनेगी। अब जो बची है वो भी मैं फ्राई कर लेता हूँ। इस तरीके से सारी nimki आपको फ्राई कर लेनी है। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें और पहली बार हमारा चैनल देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सारी मठरी मैंने बनाकर, मठरी nimki, आप nimki भी बोल सकते हैं, मठरी भी बोल सकते हैं। देखिए कितनी एकदम खस्ता और एकदम क्रिस्पी है ये। एक बार बनाइए, महीने भर तक खाइए जब आपका मन करे। छोटी मोटी भूख हो आप पपड़ी की तरह भी यूज कर सकते हैं इसे, पपड़ी चाट भी बनाकर खा सकते हैं, इतनी टेस्टी बनती है ये। तो ज़रूर वीडियो को लाइक शेयर करें और पसंद आए तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो बनाते रहिए, खाते रहिए, बताते रहिए। मिलता हूँ फिर मैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार आप सभी को मेरी तरफ से।